चहल कदमी करते करते इनके आवारा कदम कुछ कलियों की खाक चानने के बाद एक वाइन शौप से कुछ खरीदारी करके पहुँच जाते हैं वापस अपने घर की बालकनी में और शाम की हवा का मजा लेते हुए बियर के घूट भड़ते हुए दिखाई देते हैं उनके सामने रखे हुए छोटे टेबल के उपर कुछ वैफर्स और पीनट्स होते हैं जिसका इस्तेमाल ये दोनों चकने की तरह कर रहे होते हैं अश्विन अपनी बाइनॉकलर से बीच बीच में आसपास नजर मारता है दोनोंने हलके टीशट पहन रखे हैं राहूल ने एक ट्राउजर पहना है और अश्विन ने भरमूडा दोनों है बीयर की चड़ती खुमारी का सिप सिप करके मजा ले रहे हैं और उनके कमरे में रखे म्यूजिक सिस्टम से बेहत सुरी लगाना बज रहा है अश्विन बरावर अपने बाइनॉकलर से उस लड़की की बालकनी में जहाक रहा था लेकिन उसे कुछ दिखाई नहीं दे रहा था अश्विन ने गड़ी की तरफ देखा जो उसके कमरे की दिवार पर टंगी हुई थी रात के साड़े दस बज रहे थे अश्विन को इस तरह बरावर गड़ी देखते और बाइनॉकलर से जाकते देख रहुल कहता है अरे इधर ला बेटा दुर्बिन लगा के जो तुम नहीं देख पा रहे हो न वो हमारी नंगी आखे देख लेती है वो उस तरफ देखो राहुल इशारे करके समझाता है अश्विन को दूसरी खिड़की की तरफ तो अश्विन बड़ी तालींता से लग जाता है इस लड़की को तारने में और राहुल वहां से उठते हुए कहता है अश्विन के हाथ में बियर और एक हाथ में बाइनॉकलर लेता है और कहता है वाँ ! क्या कयामत है यार इतने में लड़की जोइंट फूकते फूकते अपने कमरे में लगे मिरर के पास जाती है और अपने नेकलिस, चूडिया, गले की चैन निकालने लगती है जैसे दीरे दीरे अपने आपको किसी बंधन से आसाथ कर रही हो फिर कुछ देर अपने आपको आइने में देखने के बाद अपना ब्लाउज उतार देती है अब तो कुछ ज्यादा ही होट लग रही थी वो उसके बाल खुले होते हैं फिर वो अपना पेटी कोट भी उतार देती है अब वो सिर्फ ब्रा और पेंटी में थी जैसे कोई बिकनी मॉडल हो हुसन तो उसके अंग-अंग से टपक रहा था मानो अपसरा लग रही थी अश्विन तो खयालों में उसको ऐसे सोच रहा था जैसे उसको पर लग गये हो और उसे वो किसी बिकिनी परी की तरह लग रही थी अश्विन बाइनोकलर राहूल की और बढ़ाते वे उसको देखने के लिए इशारा करता है राहूल जैसे ही देखता है बोल बढ़ता है हाट है यार अश्विन ये सुनकर जवाब देता है अब तु देखता जा अभी तो शो बस स्टार्ट हुआ है राहूल भी मजे ले रहा था इस मनोरम सौंदर ये पूर्ण शो के और वो कहता है हाँ यार अच्छा तु प्रपोस कर रहा है या नहीं अश्विन खिल खिलाते हुए कहता है अनिस्ली मुझे तो ये थोड़ी सी आउट अफ लीग लगती है मैं तो बस शो से खुश हूँ मेरे भाई राहूल टॉंट करने के अंदास में कहता है अब ये आउट अफ लीग या आउट अफ आउकाद हाँ सालेफ फट्टू अब इश्क भी करना है और रिस्क भी नहीं लेना ऐसा कहीं होता है क्या फिर थोड़ा सा सीरियस होकर समझाने के लिए कहता है सुन जो डर गया उमर गया चला आज के लिए इतना ग्यानी काफी होगा अब मैं सोने जा रहा हूँ तू मज़े ले ओके बोलते हुए वहाँ से निकल जाता है अश्विन उसको रोकने के लिए आवाज देता है क्या तेरा मन नहीं कर रहा और देखने को राहुल जवाब देते हुए कहता है यह स्टॉकिंग विस्टॉकिंग में मज़ा नहीं है मैं तो सामने से देखना पसंद करता हूँ तुझे तो पता है ना अश्विन हसते हुए कहता है हाँ भाई तू तो लखी है यार पर मुझे लगता है यह थोड़ी अलग है मुझसे तो छोड़ तुझसे या किसी और से भी नहीं पटने वाली मेरे भाई राहुल जवाब में कहता है पटाना भी किसको है पर हाँ चैलेंज मत कर परना बात जिद पर आ जाएगी अश्विन उसकी बात सुनके हसते हुए उसे कहता है अच्छे चल ठीक है चल गुड नाइट राहुल जो अश्विन को बोल के आया था कि वो सोने जा रहा है अपने कमरे में खिड़की के पास ख़डा होकर मुबाइल कैमरे को जूम करके उसी बालकने की तरफ करके रिकॉर्डिंग शुरू कर देता है वो देखता है कि लड़की अपने कमरे में अकेले मादक डांस कर रही है बहुत खुश नजर आ रही है वो उसके कमरे से अंग्रेजी गाने की सुरीले सुनाई दे रही है जो उसके डांस को और भी मनोरम बना रही है वो लड़की नाचते नाचते अपने अंतह वस्त्रों को भी निकाल देती है और खुद के बदन को सहलाने लगती है उसका बदन ऐसा लग रहा था जैसे उपर वाले ने बड़ी फुरसत से तराश कर बेजा है उसका हर एक अंग अपनी ही दास्तान सुना रहा है इस तरह वो करिश्माई थी कि किसी भी सादू की सदियों की तपस्या भंग कर दे वो मेन का रंभा आदी अपसराओं जैसी खुबसूरत थी रहुल तो फिर भी एक आम लड़का था आज के जमाने का कैसे नहीं बिगलता रहुल का गला सूखने लगा है वो अपनी पलकों को बिना जबकाई एक ड़क उसे ही देख रहा था जैसे पलके जबकाने से कोई सीन मिस हो जाएगा उसके हाथ अपने कावों से बाहर जाने लगते हैं और वो हो जाता है जो खुद कुछ दिर पहले अश्विन को ये सब ना करने की हिदायत दे रहा था वेबस हो गया था राहुल भी ऐसी मायावी हसीना का हुसन देख कर अश्विन, राहुल और वो लड़की जिस सोसाइटी में रहते हैं उसके सामने का रास्ता बिलकुल खाली था गेट के पास वाच्मेन भी नहीं था दिन का दूसरा पहर चल रहा है समय कुछ तकरीबन साड़े बारा के आसपास होगा अचानक एक रक्षा आगे केट के पास आकर रुकती है और उसमें से वो लड़की बाहर निकलती है उसके हाथ में बहुत सारे शॉपिंग बैक्स थे जैसे वो अभी-भी बहुत सारी शॉपिंग करके वापस आई हो बैक्स बहुत सारे होने के कारण वो केट नहीं खोल पाती और वाच्मेन का इंतिजार करने लगती है उसने एक जीन्स और सिंपल टॉप पहन रखा था फिर भी गजब की खुबसूरत लग रही थी वो ऐसा लग रहा था जैसे वो सुन्दरता की नहीं सुन्दरता उसकी महताज हो कपड़े वो चाहे कैसे और कुछ भी पहन ले मगर उसकी खुबसूरती में जरा भी फर्क नहीं पड़ सकता था वो इंतिसार कर रही थी तभी वहां राहूल अपने बाइक से आकर रुख जाता है और अपनी हेलमेट निकालते हुए उसकी तरफ देख के कहता है लगता है आप यहां नहीं है लड़की ने जवाब दिया जी हाँ राहूल फिर पूछता है क्या मैं आपकी कोई मदद करूँ बोलते हुए वो हाथों में लड़के बैक्स की तरफ इशारा करता है लड़की फिर जवाब देती है नहीं नहीं मैंने सुना है अंजान शहर में अजनभियों से मदद नहीं लेनी चाहिए राहूल पूरे कॉण्फिडेंस के साथ कहता है जी हाँ बिलकुल सही सुना है आपने पर पडोसी से तो कर सकते हैं न मैं इसी बिल्डिंग में आपकी बालकनी के अपॉजिट वाले फ्लैट में रहता हूँ मेरा नाम राहूल है और आपका लड़की ने जवाब दिया जी साइमा मुझे नहीं पता था कि आप यहीं रहते हैं मुझे लगा आप कोई स्टॉकर हैं और क्यों ही पीछे पड़े हैं राहूल ये सुनके पहले तारीफ करने के अंदाज में कहता है ओ वाव नाइस नेम फिर कॉमेंट करने के अंदाज में कहता है काश आप थोड़ा पहले यहां शिफ्ट होते तो शायद मैं स्टॉकर भी बाखुशी बन जाता बोलते हुए हस पड़ता है साइमा चौकते हुए कहती है क्या मतलब? राहूल कहता है मतलब यह कि कुछ ही महीनों में मेरे इंजिनिरिंग के एक्जाम्स खत्म हो जाएंगे और फिर कोई ना कोई कंपनी रिक्रूट कर ही लेगी बीच में जो टाइम मिलेगा वो घरवालों के साथ बिताऊंगा वो लोग भी मुझे मिस्कर रहे न यह सुनके सेफ हैं मेरे साथ राहूल इंसिस्ट करते हुए कहता है तो साइमा इसमाइल करते हुए हामे सरहलाते हुए श्योर कहती है दोनों लेफ्ट की तरफ बढ़ने लगते हैं चलते चलते राहूल कहता है अब तो हम पडोसी हो गए हैं अगर कभी वक्त मिले तो आपको मैं शहर गुमाना चाहता हूँ। ये सुनके साइमा सवाल करती है। तो कहां गुमाईंगे आप। राहुल कहता है पासी में एक मॉल है। राहुल की बात पे कोई खास रियक्शन नहीं देती है साइमा। तो राहुल को लगता है कि साइमा कुछ खास इंटरेस्ट नहीं ले रही है। तो बात आगे बढ़ाते हुए कहता है। उसके सामने एक चाय का स्टॉल है बबलू चाय शॉप। यहां की वर्ल्ड फेमस चाय बनाता है। साइमा कहती है मैं चाय नहीं पीती। साइमा बोलते हुए फिर रुख जाती है और कुछ सेकंड बात फिर कहती है। कॉफी पीती हूँ, यहां शहर में कोई अच्छी सी कॉफी शॉप है। राहुल हा में अपना सर हिलाते हुए कहता है। हाँ है ना। दुनों हसने लगते हैं और लिफ्ट की तरफ आगे बढ़ते हैं। उसी शामे कॉफी शॉप के अंदर राहुल बैठा होता है। किसी से फोन पर बात कर रहा है और अपने बात खदम करके वो फोन वापस अपने पॉकेट में रखता है। इतने में साइमा उस कॉफी शॉप में एंटर करती है और वेव करते हुए उसे बुलाते बुलाते उसके पास आती है। राहुल ने एक जीन्स और टी-शिट पहना हुआ है जो उस पे काफी फब रहा है। और साइमा ने एक western one piece पहना है, जो off shoulder थी, उसकी deep thighs और shoulder से cleavage तक, सब आसानी से दिख रहा था, एक दम किसी film की hot model जैसी लग रही थी, रहुल साइमा को पास आते देख कर कहता है, sorry sorry, वो एक college के दोस्त का phone था, साइमा भी उसको comfortable करने के लिए कहती है, it's okay, fine, no issues, रहुल फिर कहता है, बोलो ना, क्या बोल रही थी तुम, साइमा कहती है, देखो मेरी सारी shopping हो गई है, बस परदे बागी हैं, क्या तुम help करोगे, रहुल ये सुनके कहता है, मैं company दे सकता हूँ, पर मुझे खरीदने नहीं आते, हाँ, लगाने ज़रूर आते हैं, साइमा मजाकिया smile देते हुए कहती है, डहाई लोग अच्छे मार लेते हूँ, अब चलें, रहुल भी हाँ में अपना सरह लाते हुए कहता है, जो होकुम म अथरमा, चलिए, दुनों हसते हुए कॉफी शौप से बाहर निकल जाते हैं, चलिए, अब चलिए, तो हो कहता है, भी है, चलिए, तो हो याँ में काम जाते हैं,